हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों, DGT की तरफ से जो CITS final exam है उसका डिटेल्ड notice भी जारी किया गया है, उसको लेकर हम बात करेंगे। ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका Trade Theory का एग्ज़ाम होगा उसके साथ WCS और ED के क्वेश्चन आएंगे, कितने कितने क्वेश्चन आएंगे उसको लेकर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, एलिजिबल कैंडिडेट कौन कौन है जो CITS final exam में बैठेगा उसको लेकर हम बात करेंगे। एग्जामिनेशन फ़ीस क्या रहेगी और Biometric Attendance आपकी कब तक लगेगी, इन सभी को लेकर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। अब देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे ही आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा Electrician ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate CITS electrician. जैसे वो सर्च करेंगे CITS Electrician 2022-23 के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेकर उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका फिर भी कोई Doubt रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब देखिए, जो स्टूडेंट CITS final exam की तैयारी अपनी अच्छे से करना चाहता है वो कंप्लीट स्टडी मटेरियल ले सकता है। कंप्लीट स्टडी मटेरियल लेने के लिए आपको सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना है। ठीक है, और हाँ दोस्तों, ये स्टडी मटेरियल पेड है। यहाँ पर आपको Trade Theory, WCS, ED, Soft Skill, Training Methodology सभी सब्जेक्ट के लिए आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप अपनी तैयारी अच्छे से करना चाहते हो, सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें कंप्लीट करना चाहते हो तो आप हमारा कंप्लीट स्टडी मटेरियल ले सकते हो। अब देखिए, जिस डिटेल notice की बात कर रहा हूँ वो notice ये है और ये notice भी आपका कल ही आया था। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब यहाँ पर आप इसका सब्जेक्ट देखोगे, सब्जेक्ट सेम है, programme of all India trade test of craft instructor under CITS annual system, main exam session 2023-24 and supplementary exam 2022-23 in July August 2024 regarding. ठीक है, यहाँ पर आपके सारे Doubt क्लियर हो रहे होंगे कि भाई जो आपका ED का एग्ज़ाम है वो कैसा होगा, WCS का एग्ज़ाम कैसा होगा, सारी चीज़ें आपको पता लगेगी यहाँ पर। अगर वीडियो का आप शुरू से लेकर लास्ट तक एक चीज एक एक चीज़ों को समझते हो, ध्यान से देखते हो, तो आपके सारे Doubt इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। पहला पॉइंट यहाँ पर देखिए, 30 जुलाई और 31 जुलाई को आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे। ठीक है, अगर मैं सिंपल शब्दों में कहूँ, जो सेशन 2023-24 है जो फिलहाल चल रहा है, ठीक है, उनके सिर्फ दो एग्जाम होंगे, एक Trade Theory का होगा, एक Training Methodology का होगा। Trade Theory के साथ आपके WCS, ED के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जिन स्टूडेंट के पास Soft Skill है उनसे Soft Skill के क्वेश्चन पूछे जाएंगे Trade Theory के साथ। ठीक है, यहाँ से आपका एक Doubt क्लियर हो गया होगा। बाकी जो पिछले सेशन के स्टूडेंट है 22-23 वाले, ठीक है, जो या तो एग्ज़ाम में फेल हो गए थे या फिर अटेंडेंस के कारण बैठ नहीं पाए थे एग्ज़ाम में, उनके तीन एग्ज़ाम होंगे, यानी Trade Theory, WCS, ED, ठीक है। और जिनके पास Soft Skill का उनका Soft Skill का अलग से होगा, और Training Methodology, ठीक है। ये कुछ आपके एग्ज़ाम होंगे। एक नंबर पॉइंट इस यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को Doubt है। यहाँ पर एक अगस्त को जो आपका एग्ज़ाम है ED का, वो सिर्फ उन स्टूडेंट का होगा जो पिछले सेशन के है, यानी बाईस तेईस वाले स्टूडेंट जो फेल हो गए थे, यानी सप्लीमेंट्री जो कैंडिडेट है उनका एग्ज़ाम होगा। जो फिलहाल का सेशन है तेईस चौबीस, इन वाले स्टूडेंट को इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। Soft Skill का प्रैक्टिकल भी जो सप्लीमेंट्री एग्जाम वाले कैंडिडेट है उन्हीं का होगा, या जो स्टूडेंट या तो फेल हो गए थे या फिर वो अटेंडेंस के कारण एग्जाम में नहीं बैठ पाए थे, उन लोगों का ये होगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये चीज़ें आपकी कल भी क्लियर हो गई होगी, ये सभी के लिए है। जो आपका ट्रेड प्रैक्टिकल है ये आपका दो अगस्त और तीन अगस्त को होगा, और जो आपका Training Methodology का प्रैक्टिकल है ये आपका पाँच अगस्त और छः अगस्त को होगा। और ये सभी के लिए है, चाहे वो मेन एग्जाम के कैंडिडेट हो सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस के, या फिर सप्लीमेंट्री एग्जाम वाले कैंडिडेट हो सेशन बाईस तेईस वाले, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने बोला है कि भाई जब आपका प्रैक्टिकल होगा आपको आधे घंटे का लंच टाइम भी मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कि भाई अटेंडेंस को लेकर जो एग्जामिनेशन गाइडलाइंस है, यहाँ से आपकी बहुत सारी Doubt क्लियर हो रहे होंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट भी आए थे कौन स्टूडेंट एग्जाम में बैठ पाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला number point trade technology and Training Methodology बारह सौ घंटे, Biometric Attendance या तो आपकी अस्सी परसेंट होनी चाहिए या उससे ऊपर, और दिनों की बात करूँ तो कम से कम एक सौ बीस दिन आपकी Biometric Attendance होनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछते हैं कि जो अटेंडेंस है वो दिन में काउंट होगी या डे में काउंट होगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो काउंट हमेशा दिनों के हिसाब से ही की जाती है। अब यहाँ पर सेकंड देखिए, on the job OJT group project डेढ़ सौ घंटे, यहाँ पर आपकी बायोमेट्रिक अस्सी परसेंट या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। दिनों में बात करूँ तो कम से कम पंद्रह दिन। जिन भी स्टूडेंट की अटेंडेंस Biometric Attendance एक सौ बीस दिन कंप्लीट है और साथ में पंद्रह दिन का ओजीटी, उनको कोई दिक्कत नहीं है, वो एग्जाम में बैठ पाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली मेंशन है। अब यहाँ पर देखिए फॉर्मेटिव असेसमेंट, यानी जो आपके सेशनल मार्क्स है जो कॉलेज की तरफ से मिलते हैं, उसके लिए आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए सिक्सटी परसेंट या उससे ज़्यादा, ठीक है। और चौथा पॉइंट यहाँ पर है, तीसरा पॉइंट सीबीटी फ़ी, यानी जो आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस है वो आपको जमा करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप ये क्राइटेरिया फुलफिल करते हो, यानी आपकी अटेंडेंस कंप्लीट है, दूसरा आपने सीबीटी एग्जाम की फ़ीस जमा कर दी, आप एग्जाम में बैठ पाओगे, आपका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब बात कर लेते हैं कि भाई आपकी Biometric Attendance कब तक लगेगी। बहुत सारे स्टूडेंट का Doubt है, तो एक नंबर पॉइंट पर ध्यान से देखिए, यहाँ से आपका Doubt क्लियर हो जाएगा। The cut off date of marking Biometric Attendance for trainees for the academic session 2023-24 was up to 15 जुलाई, यानी जो आपकी Biometric Attendance है भाई ये काउंट की जाएगी 15 जुलाई तक। तो जिन भी स्टूडेंट की अटेंडेंस कम है वो एक्स्ट्रा क्लासेज लगा के अपनी अटेंडेंस कंप्लीट कर लो, 15 जुलाई तक आपकी अटेंडेंस लगने वाली है। बाकी जिन स्टूडेंट की अटेंडेंस कंप्लीट हो चुकी है, यानी उनके 120 दिन से ज़्यादा है और 15 दिन की उनकी ओजीटी है, उनको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन फ़ीस को लेकर। एग्जामिनेशन फ़ीस क्या रहेगी, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ड्राफ्ट्समैन ग्रुप वाले ट्रेड है, जैसे ड्राफ्ट्समैन सिविल, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल, वो अगर उनके 4 पेपर है तो उनकी एग्जामिनेशन फ़ीस 702 रुपये होगी। दूसरा, अगर उनके 3 पे एग्जाम है, यानी 3 पेपर है सी बी टी के, तो उनकी फ़ीस पाँच सौ उनतालीस रुपये होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो। बाकी देखो, आपने ऊपर देखा होगा 4 सब्जेक्ट है, फिर नीचे 2। देखिए, अगर किसी की सप्लीमेंट्री एग्जाम 2 सब्जेक्ट में है, ड्राफ्ट्समैन अगर आपका ग्रुप है तो आपकी फ़ीस तीन सौ छिहत्तर रुपये होगी। अगर आपकी एक सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री है कि एग्जाम में, मतलब एक सब्जेक्ट में, तो दो सौ तेरह रुपये आपकी फ़ीस जमा होगी। बाकी बात कर लेते हैं non draftsman group. Non draftsman group का मतलब है जो भी आपकी ट्रेड है, चाहे वो Electrician हो, turner, fitter, machinist, cosmetology, C S A, ठीक है, जो भी नॉन ड्राफ्ट्समैन ग्रुप ट्रेड है, आपके 3 सी बी टी एग्जाम और यहाँ पर आपकी फ़ीस पाँच सौ उनतालीस रुपये है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप क्लियरली एक बात देखो, R S one sixty three पर ट्रेनीज पर पेपर, यानी एक सौ तिरसठ रुपये पर पेपर आपका फीस रहेगी और पचास रुपये निमी का charge for all categories trainees, ये आपसे एक बार ही लिया जाएगा। उस हिसाब से आप देख सकते हो कि भाई आपके कितने एग्ज़ाम होंगे, जितने एग्ज़ाम होंगे उसी अकॉर्डिंग आपकी फ़ीस रहने वाली है, ठीक है। मान के चलो जिन स्टूडेंट के ओनली 2 एग्ज़ाम है, अब की बार 2 एग्ज़ाम है, तो एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ और इसमें पचास रुपये ऐड कर लेना, ये आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस रहने वाली है, ठीक है। ये आपका Doubt क्लियर हो गया होगा।
अब बात कर लेता हूँ भाई सीबीटी एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहेगा और ये किसके लिए है। ये सेशन जो तेईस चौबीस जो फिलहाल चल रहा है, ये एग्जामिनेशन पैटर्न उन स्टूडेंट के लिए है। और बहुत सारे स्टूडेंट का Doubt भी था इसको लेकर, यहाँ पर आपके सारा Doubt क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इंजीनियरिंग ट्रेड की नॉन ड्राफ्ट्समैन ग्रुप, यानी जैसे Electrician, टर्नर, फीटर, मशीनिस्ट, इनकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपके मैंने आपको बताया था जो Trade Theory है, Trade Theory के साथ आपका WCS और ED मर्ज कर दी गई है, यानी जो आपका पेपर होगा Trade Theory का उसके साथ ही आपके WCS और ED के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। यानी आपके टोटल दो एग्जाम होंगे, एक Trade Theory और दूसरा Training Methodology. Trade Theory में आपके 38 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो ED के क्वेश्चन है वो छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस के छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल 50 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और 100 मार्क्स का ये रहने वाला है आपका, ठीक है। Training Methodology में आपके 50 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और ये 100 मार्क्स की है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। मैंने अपनी पिछली वीडियोज में भी आपको बताया था कि भाई आपको जो ED है उसको भी पढ़ना पड़ेगा, WCS है उसको भी पढ़ना पड़ेगा, उनके सिलेबस में कोई खास बदलाव नहीं है, ठीक है। जिन स्टूडेंट ने तैयारी की है, अच्छे से पढ़ा है, उनको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी Trade Theory एक ऐसा सब्जेक्ट जो आपको परेशान कर सकता है CITS final exam में। ऐसा क्यों कह रहा हूँ? ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो भारत स्किल की पीडीएफ है जिसमें लगभग दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन है, सिर्फ उसके ऊपर डिपेंड है। अगर भाई आप सिंपल अगर उस पीडीएफ के ऊपर डिपेंड हो तो दिक्कत आपको हो सकती है, ठीक है। अभी भी आपके पास टाइम है, आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें कंप्लीट ही करनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि पिछली बार स्टूडेंट को बहुत दिक्कत आई थी, या तो उनके नंबर कम थे और बहुत सारे स्टूडेंट फेल भी हुए थे Trade Theory में खासकर, ठीक है। और Training Methodology में आपकी दो नई यूनिट ऐड हुई है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आप अगर सिंपली उन उन पीडीएफ के ऊपर डिपेंड हो तो चीज़ें हो जाएगी। ऐसा भी हो सकता है कि आपको एग्जाम आपकी बार सरप्राइज कर दे थोड़ा सा क्वेश्चंस, ठीक है। तो आपको अपनी तैयारी अच्छे से करनी है। अब बात कर लेता हूँ ड्राफ्ट्समैन ग्रुप, यानी जैसे ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल है, सिविल है, तो यहाँ पर आपके दो एग्जाम होंगे, Trade Theory और Training Methodology. Trade Theory के 38 क्वेश्चन और वर्कशॉप कैलकुलेशन के छः और वर्कशॉप साइंस के छः क्वेश्चन, ठीक है। और ये 100 मार्क्स का आपका रहने वाला है। टोटल 50 क्वेश्चन होंगे और ये 100 मार्क्स का। Training Methodology 50 क्वेश्चन आएंगे और 100 मार्क्स। अब बात कर लेता हूँ नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड, यानी जैसे कॉस्मेटोलॉजी है, sewing technology, fashion design technology, dress making, CSA, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए आपके भी दो एग्जाम होंगे, Trade Theory और Training Methodology. Trade Theory में आपके 38 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और Soft Skill Theory जो Trade Theory के साथ मर्ज की गई है इसके 12 क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
ठीक है। और एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, यानी थर्टी एट का मल्टीप्लाई करोगे दो में तो सेवेंटी सिक्स मार्क्स की आपकी Trade Theory और चौबीस नंबर का आपका Soft Skill, total hundred marks, ठीक है। Training Methodology में आपके फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे हंड्रेड मार्क्स के, ठीक है। कुछ आपका ये पैटर्न रहेगा, ठीक है। तो भाई आपको सारे, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, सारे सब्जेक्ट आप पढ़ोगे तभी जाके अच्छे नंबर आएंगे। हर सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस है, इस चक्कर में मत रहना कि सिर्फ छः ही तो क्वेश्चन है। भाई इस बात की क्या गारंटी है बाकी तुम सारी चीज़ें सही कर दोगे, ठीक है। तो जिस भी स्टूडेंट ने सारी चीज़ें पढ़ी है उसको डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। और ये एग्जाम पैटर्न सिर्फ सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस वाले स्टूडेंट के लिए है, जो फिलहाल रेगुलर वाले स्टूडेंट है, जो फिलहाल के सेशन में पढ़ रहे हैं। बाकी जो सप्लीमेंट्री एग्जाम वाले स्टूडेंट है उनका पैटर्न पिछले वाला ही रहेगा, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। बाकी जो साथी CITS final exam की तैयारी अपनी अच्छे से करना चाहता है भाई, वो सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकता है, यहाँ से आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। और ये स्टडी मटेरियल पेड है, इस बात का ध्यान रखना। जो साथी इच्छुक हो वो मैसेज करे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका फिर भी कोई Doubt रह जाता है तो भाई आप कमेंट कर देना, एक वीडियोज मैं और बना दूंगा, बाकी वीडियोज मैं नहीं बनाऊंगा क्योंकि आपका एग्जाम का टाइम है, आपको अपनी प्रिपरेशन में अच्छे से लग जाना है, ठीक है। एक महीने से भी कम समय आप, आपके पास, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। Doubt होगा तो आप नीचे कमेंट कर देना।